स्वागते बज्चों जीटी चैम्स के चैनल पर जहां आज हम पढ़ने जा रहे हैं स्टेंड़ 5th English 6th Chapter Announcements तो यह announcements होते क्या है? Announcement यानि कि घोषना करना यानि कि कोई अगर बात है, कोई news हो गया या कोई warning हो गई या कोई event आने वाला है या तो आपको अगर holiday देना होगा तो क्या किया जाता है? Announcement किया जाता है यानि कि स्कूल में बहुत सारे बच्चे होते हैं बहुत सारी क्लास भी होती है तो टीचर हरे क्लास में बताते हुए थोड़ी न रहेगी आज यह होने वाला है कल छुट्टी है तो उसके लिए क्या बनाएगे? Announcements बनाएगे और यह जो news होता है यह किदर लगा रहेगा तो यह जो स्कूल का और college का जो भी notice board होता है वहां पर यह announcement पिन-up करके लगे होते हैं जैसे कि हमें यह आपे test book में दिख रहे है तो यहां पे क्या लिखा गया है पहले यहां पे क्या करते हैं पहले वो लोग लिखते हैं date तो यहां पे लिखा गया 6th July 2015 फिर बोला गया इस बिन-up observed by the head boy and head girl that certain classes do not clean up their classrooms before leaving if any class is found untidy and littered after school that class will be detained the next day after school hours up to 4 pm Please take note of this जैसे कि हमने देखा था कि announcements किसके लिए होते हैं पहला ही हमने देखा था कि वो warnings के लिए होते हैं सब्सक्राइब को रुका के रखेंगे स्कूल आवर्स के बाद तक भी और सबको क्या करना है सबको अपना class जो साफ रखना है तो इससे क्या पता चलेगा इससे जो बच्चे होंगे जब नोटीस बोड के पास से जाएंगे तो क्या कर सकते हैं इसको पढ़ सकते हैं इसको पढ़ने के बाद वो क्या करेंगे अपने class को साफ सुत्रा रख सकते हैं जो भी class गंदी थी वो बच्चे क्या करेंगे अपने class को अच्छे से रखेंगे अब यही जो नोटीस यही जो नूज किसी को देना होता यानि कि हर एक classroom में जाना होता उससे क्या होता है इससे क्या होता है इससे क्या होता है इससे क्या होता है इससे आपको बस नोटीस बो और आपको पता जो जाएगा फिर दूसरा एक्जामपल है Tomorrow, that is on 10th of July, school will be closed an hour earlier as the teacher have to attend an important PTA meeting so please inform your parents to arrange to pick you up at 2 p.m. instead of 3 p.m. यानि कि यहां पर भी उनोंने क्या बोला है? यहां पर उनोंने बताया है, अनॉंस्मेंट किया है कि जो 10th July पे जो school है वो एक घंटे पहले छुट जाएगा तो आपको क्या करना है? आपके parents को बोलना है कि आप क्या दो बज़े आओ, तीन बज़े मत आना तो यह भी क्या हो गया? यह भी एक announcement हो गया तेन सब्सक्तिबर भी सेज़ेत को लागी है, अनॉंस्में को लिए सफ Himself क घंटे को लगा। अगर वो स्कुल-अवर्ग मे जाती है, तो थोड़ा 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 time के बाता तो ना तो थोड़ा time क्या कर सकते है उन यह एक्स्टा पढायी कर सकते थे तो जो अनॉंस्मेंट होते हैं वो तोड़ा ऐसी help करते हैं आपको क्या बोला गया है? Next, on Sunday 12th July 2015 there is a football match between classes 8 and 9 on the school ground. The match will begin at 9 a.m. All students are invited to come and cheer their favourite team. Please come on time so that the players are not distracted. यानि कि अब Sunday 12th को क्या होने वाला है? उनके school में एक match उने वाला है जो कि 8 और 9 के बीच में होने वाला है और लोगों को जो students को बुलाया गया है कि आप क्या करो अपने favourite team को support करो और क्या करो टाइम पर आओ यानि कि आपको टाइम भी जे दिया गया है और यह भी बता दिया गया है तो जो बच्चे नहीं आया होंगे उनको तो पता ही नहीं चलता की Sunday को क्या होने वाला है मैं चोने वाला है लेकिन अगर वो लोग नेक्स्ट दे आते है वो लोग नोटीस बोट पर नोटीस को देखते है उनको उसे पता चलता है की Sunday को क्या होने वाला है मैं चोने वाला है The next example है The school has organized a storytelling competition for classes 5th, 6th and 7th from 21st to 25th of July The competition will be held in the school hall at 10 in the morning Children may select a fable, a folk tale a fairy tale a true story a funny story The three prizes will be given for each category The time limit is 3-5 minutes Those who wish to participate may contact Mrs. Sanjana Mohite for other details They must register their names with her best before the 16th of July यानि की जो बच्चे अभी स्कूल में क्या हो है competition लगाया गया है तो उन्होंने competition का detail दिया अनाौ्स्मेंट का अईया मिलomma भी रूहाला हम इस क्यीन करने वाले दिए जिसंगाणיोथ प्रूस्मेंट की will जिसंगे लगाण डावाला कि जो अनाौ्स्मेंट होता है वो हम पहले ही लगा देते यानि कि Also here basic 25 को होने वाला है तो हम लोग नोटीस बोट पर अनाॉस्मेंट कब लगा देंगे तो उसको कब लगा देंगे उसको लगा देंगे 15 को तो जो बच्चे उनको पहले से पता चल जाएगा कि 21st ने 25 को क्या कुछ तो होने वाल है और उससे वो क्या हो सकते हैं वो लोग ready हो सकते हैं खुद को तयार कर सकते हैं stories जूण सकते हैं और इससे उनको पूरी information मिल जाती है और फिर भी अगर उनको और डीटेल्स चाहिए यानि कि अगर इन डीटेल्स से नहीं कुछ हो रहा है तो वो क्या कर सकते हैं तो यहां पर इन चार्ज है उनसे क्या कर सकते हैं मैं सकते हैं तो यहां पर हमने एक और announcement का क्या देगा example देगा देन यहां पर बोला गया construction work to extend the school building will start next week all students are cautioned not to cross over the fence at the construction site it is dangerous and may cause you injury may cause you injury please stay away from that fence यानि कि अभी यहां पर construction work होने वाल है तो उदर के announcement किया है कि क्या गंडा है आपको उस जगह से दूर है यहां पर आपको warning दी गई है यहां पर आपको बताया गया है कि महां पर क्या खत्र है तो महां पर मत जौते भी क्या एक announcement का example अगर किसी का कुछ घुम जाता है तो उसको कैसे लोग लिख सकते हैं यहां लिखाया है cycle key with a blue key chain has been found on the ground whoever has lost it can contact the clerk Mrs. Nina Pinto and see if it belongs to him यानि कि अगर किसी की चीज़े घुम गई है वो ढून रहे हो आप यह वो ढून रहे हो तो आपको अगर सत्यों notice board पर लगा सकते तो पढ़ के पढ़ सकता है और अगर जिसका यह घुमा है वो notice board पर पढ़ लेगा तो उसको क्या मिल जाएगी उसकी समान मिल जाएगी then आपको यहाँ पर exercise में क्या बोला गया चूज शूटेबल हेडिंग फोर इच अनॉसमेंट फॉर्म दोस गिवन बिलो यानि कि आपको क्या बोला है कि आपको क्या करने शूटेबल हेडिंग ढूनना है किसके लिए जो यह अनॉसमेंट दिये गए उसके लिए तो चेंज यहानि कि school hour change होने वाले तो यहान पर आपको डिया गया example तो आप क्या कर सकतेऊ जहां से इनका इस अनॉसमेंट का रेफरेंस ले सकते हो उसको लिए नेक्स्त आपको और भी दिये गए तो आपको क्या कर सकते हो उसके जो ऊपर रेफरेंस दियागे उनको यूस करकर सकते ह फिर आपको बोलागा है प्रेजेंट करो आप उसको प्रेजेंट करो आपको नोट बुक में लिखने की ज़रूरत नहीं है फिर आपको गुरुब वर्क दिया गया है यानि की जो अनौंस्मेंट बनाने के लिए फिर आपको अनौंस्मेंट को लिखा कैसे जाता है फिर अनौंस्मेंट में होता गया है और उसको कान लगाया जाता है आपको ये वीडियो समझी होगी तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थैज़िए